चिकित्सा जगत ने corona की तीसरी लहर की भविष्यवाणी की है। तीसरी लहर को देखते हुए पशुपालन और डेयरी विकास मंत्री सुनील केदार ने आज ग्रामीण क्षेत्रों में बच्चों के लिए तालुकावार बाल चिकित्सा कोविड देखभाल केंद्र स्थापित करने का निर्देश दिया। उन्होंने यह भी सुझाव दिया कि प्रशासन को जनशक्ति, मशीनरी और दवाओं की आपूर्ति में ग्रामीण स्वास्थ्य प्रणाली को आत्मनिर्भर बनाने पर ध्यान देना चाहिए।
वह कलेक्टर के बचत भवन में आयोजित बैठक में बोल रहे थे। जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे, महिला एवं बाल कल्याण समिति की अध्यक्ष उज्ज्वला बुधारे, शिक्षा अध्यक्ष भारती पाटिल, समाज कल्याण अध्यक्ष नेमावली माटे, कलेक्टर रविंद्र ठाकरे, मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, जिला सर्जन देवेंद्र पाटरकर, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दीपक सिलोकर उपस्थित थे। पिछले कुछ दिनों से गिरते मरीजों के ग्राफ की एक सुकून देने वाली तस्वीर देखने को मिली है। फिलहाल एक और लहर उभर रही है, हालांकि यह काम नहीं करेगी, ऐसा वक्तव्य सुनील केदार ने किया। जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दीपक सिलोकर ने तीसरी लहर के पूर्वानुमान के मद्देनजर ग्रामीण क्षेत्रों में चिकित्सा प्रणाली की योजना प्रस्तुत की। तदनुसार जिले के हर तालुका में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, भवन स्तर, बाल चिकित्सा कोविड देखभाल केंद्र स्थापित करने की योजना है। केंद्र 130 बिस्तर प्रदान करेगा। नए और विशाल भवनों वाले प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को वरीयता दी जाएगी। बच्चों के देखभाल के लिए उनकी मां भी वहां मौजूद रहेगी। मंत्री ने निर्देश दिए कि उनके आवास की व्यवस्था प्रस्तावित केंद्र या आसपास के क्षेत्र में की जाए। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे, BCN news nagpur.